जय हिंद साथियों, मैं संजीव सिंह पटेल, फार्मर्स फैमिली से, और समस्याएँ देश में हर जगह हैं। आज हम एक ऐसी समस्या पर चर्चा करने वाले हैं जो जड़ है समस्या की, शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा। हम गांव के रहने वाले हैं और गांव में ही हमारी शिक्षा दीक्षा हुई है और गांव में प्राथमिक शिक्षा ही जो सरकारी स्कूल के माध्यम से दी जाती है। और इस प्रकार हम देख सकते हैं कि अब गांव में जो उच्च वर्ग हुए हैं, कुछ लोग मेहनत मजदूरी करके पैसा कमा रहे हैं, बाहर से कुछ नौकरियां हैं उनके घर में, तो उनके बच्चे तो कॉन्वेंट स्कूल में चले जाते हैं, सीबीएसई बोर्ड की पढ़ाई ले लेते हैं, आईसीएसई की ले लेते हैं। लेकिन जो गांव का गरीब आदमी है, जिसके पूरे परिवार में आज तक कोई स्कूल का मुंह नहीं देखा है, उनके बच्चे अब सरकारी स्कूलों में पढ़ने जा रहे हैं प्राथमिक शिक्षा में। और टीचर क्या पढ़ाते हैं और बच्चे पढ़ के आते हैं तो उनके घर में, उन गरीब लोगों के घर में यह भी कोई समझने वाला नहीं है कि हमारा बच्चा पढ़ क्या रहा है और कैसे पढ़ना चाहिए उसको, क्योंकि उस पूरे खानदान की पहली पीढ़ी आज़ाद भारत के बाद पहली बार वो स्कूल का मुंह देख रहे हैं। तो बच्चे समय से जाते हैं, खाना पीना खा के चले आते हैं। और उसमें भी एक सबसे बड़ी समस्या क्या है, अध्यापक शासन नहीं कर सकते। अब गरीबों के या ये कहिए शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब या अदर ओबीसी के बच्चे ही प्राथमिक स्कूलों में जा रहे हैं, तो जो बच्चे जा रहे हैं उन कास्ट के टीचर नहीं हैं, और अपर कास्ट के टीचर अगर उन्हें थोड़ा सा भी भयभीत करने का प्रयास करते हैं कि बच्चों पढ़ो नहीं तुमको पीटेंगे, तो वो बच्चे तुरंत भाग के अपने घर चले जाते हैं और उनके माँ बाप सीधे आके अध्यापक से लड़ाई लड़ लेते हैं। और डर बस एस सी एस टी कानून के डर बस कोई अध्यापक खुल के बच्चों पे न तो नियंत्रण कर पा रहा है न उनको पढ़ा पा रहा है। डर यह है कि अगर इनके शासन, इन पे शासन टाइट किया जाएगा, पढ़ने के लिए बाध्य किया जाएगा, तो ये बच्चे या इनके माता पिता सीधे आके झगड़ा कर लेते हैं अध्यापकों से। इस परिस्थिति में कोई भी अध्यापक ठीक से न तो पढ़ा सकता है और न बच्चे पढ़ सकते हैं। सबसे बड़ी समस्या यह है, कोई टीचर भ-, इतना भयभीत हो चुके हैं टीचर कि वो पढ़ाने के चक्कर में पढ़े ही नहीं हैं। वो सोचते हैं किसी प्रकार हमारी समय सीमा समाप्त हो, छुट्टी का समय हो, मैं सकुशल घर वापस पहुँच जाऊँ। ये अध्यापकों की नीयत हो गई है। लेकिन ऐसा नहीं है कि उनके पास ब्रेन नहीं है, वो पढ़े लिखे हैं। समाज के सबसे तेज जो बच्चे थे वो उन्हीं का ही चयन गवर्नमेंट करती है और ऐसे तेज बच्चों पे कुं, को कुंठित किया जा रहा है। जिन्हें हम बच्चे कह रहे हैं उन्हें आप अध्यापक के रूप में लें। वे अध्यापक अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं कि अगर बच्चों को कहा जाएगा, शासित किया जाएगा कि नहीं पढ़ना ही पढ़ना है, तो उनके घर के लोग सीधे सीधे चले जाते हैं थाना, तहसील, उच्च अधिकारियों से शिकायत करते हैं और उच्च अधिकारी यहीं अंत में कहते हैं, समझौता कराते हैं और कहते हैं कि आप ड्यूटी करने आए हैं, ड्यूटी कीजिए, पढ़ना न पढ़ना इनका काम है। ऐसी कठिन परिस्थितियों में बताइए कौन सा अध्यापक इन गरीब को पढ़ा सकता है। और जो भी वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं या जहां तक मेरी ये आवाज़ जा रही है, वो बताएं कि क्या वे भी अनायास ही प्रेम से पढ़ना सीख गए थे? वे भी शासित किए गए थे, प्रताड़ित किए गए थे। परिवार, बड़े भाई, माता पिता, गुरुजन सबने उनको ताड़ना दी थी कि नहीं नहीं पढ़ेंगे तो अब पीटे जाएंगे। और उसी का परिणाम है कि आज वो पढ़ के उच्च अधिकारी, उच्च नेता, उच्च व्यवसायी बने हैं। और जहां ताड़ना नहीं होगी वे शायद नहीं पढ़ पाएंगे, नहीं समझ पाएंगे कितनी मेहनत से पढ़ाई होती है और उसके लिए भय का होना कितना ज़रूरी है, चाहे वो सामाजिक भय हो, चाहे आर्थिक भय हो। लेकिन अध्यापक इतने भयभीत हैं कि वो खुल के पढ़ा नहीं पा रहे हैं और बच्चों को संस्कार या नैतिकता की शिक्षा नहीं दे पा रहे हैं। धन्यवाद। मैं संजीव सिंह पटेल, फार्मर्स फैमिली से। अगर आपको मेरी कोई भी बात इसमें बुरी लगी हो तो आपसे मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, और अगर अच्छी लगी हो तो इस विचार को फैलाएं ताकि आने वाली वे नस्लें भी पढ़ लें जिनके पूरे खानदान में कोई आज तक पढ़ नहीं सका है। जय हिंद साथियों।